नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि प्रतिदिन दोपहर दो बजे आपका हिंदी प्रैक्टिस सेट आता है, जो सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज हमारा जो प्रैक्टिस सेट है वो ट्वेंटी सिक्स है और इससे पहले हम ट्वेंटी फाइव करा चुके हैं। और यहाँ पर संपूर्ण हिंदी का आपका रिवीजन हो रहा है। ये आपका junior assistant और vpo, साथ ही साथ जो है यूपी पुलिस, UP Police के लिए ज़्यादा कारगर हो सकता है, क्योंकि आगामी जितनी वैकेंसी है उन सभी वैकेंसियों में हिंदी का रोल जो है वो बहुत ज़्यादा है। इसी वजह से जो है हिंदी पर अधिक बल दिया जा रहा है आपके। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या है देखते हैं प्रैक्टिस सेट में। तो पहला क्वेश्चन है क्या है और किस एंड के साथ शुरू करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि इस समय पर क्वेश्चन है पहला कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा नरक का पर्यायवाचक शब्द नहीं है। यानी आपको बताना है कि पर्यायवाचक शब्द नहीं है। आत्मोत्सर्ग, यमलोक, दुर्गति, यमपुर, ये है आपका प्रैक्टिस सेट। तो आपको इसमें पता होना जरूरी है। तो कौन सा है? आत्म उपसर्ग होगा ये, आत्म उपसर्ग, उत्सर्ग, क्योंकि आत्म प्लस के उत्सर्ग, इसका तोड़ जो करेंगे तो क्या हो जाएगा? आत्म प्लस के उत्सर्ग, उत्सर्ग ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ए होगा और यहाँ पर आपका उ होगा, तो क्या बनेगा? ओ बन जाएगा। तो ये इस तरीके से टूटा होगा, उत आत्म प्लस के उत्सर्ग। ठीक है, तो आत्म तथा उत्सर्ग जो है ये इसका पर्यायवाचक नहीं होता, जबकि यमलोक भी होता है, दुर्गति भी होता है और यमपुर भी आपका होता है। समझ गए? जैसे इसका अगर हम बात करें तो उन्होंने बोला नरक, नरक के क्या क्या हो सकते हैं? यमलोक हो जाते हैं, यमपुर हो जाता है, जहन्नुम हो जाता है, कहते हैं जहन्नुम बोल देते हैं, दुर्गति भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? दुर्गति भी। ठीक है, तो इस तरीके से जो है ये हमारा हो चुका है। ठीक है, आगे बात करते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दूसरे क्वेश्चन में आपका क्या है? ईख का, ईख का पर्यायवाचक शब्द नहीं है। ईख का तो पेड़ी, शाखी, रसद, रसाल। तो रसाल जो होता है वो किसका होता है? आम का होता है। रसाल जो होता है वो किसका होता है? आम का होता है। समझ गए? रसाल जो होता है वैसा आम का होता है। ठीक है, ये पेड़ी भी होता है, शाखी भी होता है और सरसद भी होता है। ठीक है, ये तीनों होते हैं, जबकि ये रसाल जो होता है वो किसका होता है? आम का होता है। ठीक है भाई, इसमें ये है।
पेड़ी इक्का होता है, ठीक है। शाखी ना होकर ये होता है शाख। अगर हम शाख कर देंगे तो ये पेड़ का हो जाएगा, ठीक है। जबकि ये साखी है इस टाइम, तो साखी किसकी होती है? पेड़ी की होती है। पेड़ी की जो तीसरी नस्ल ली जाती है, ठीक है, जो किसान होंगे उन्हें पता होगा, जो पेड़ी होती है और पेड़ी की जो तीसरी नस्ल ली जाती है जिसे तीपेड़ी बोलते हैं, तीपेड़ी उसी के कहते हैं, शाखी बोलते हैं। जब एक बार गन्ना बोने के बाद में, और जब एक बार बोल बोले तो उसे कहते हैं नौ लख, उसे बोलते हैं नौ लख। जब दोबारा से बोलते हैं तो उसे कहते हैं पेड़ी, उसे क्या बोलते हैं? पेड़ी। बिना बीज बोए दोबारा से उसी से हो जाती है। तीसरी जो होती है उसे कहते हैं, उसे कहते हैं शाखी, उसे कहते हैं तीपेड़ी, पेड़ी तीपेड़ी, ये होता है इसका सही, समझ गया नहीं? ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं गौरव का विलोम शब्द क्या है। गौरव का विलोम शब्द क्या होता है? तो गौरव, ठीक है, लाघव, लघुत्व, लघुत्वा और लघुत्तम। तो यहाँ गौरव, गौरव का मतलब पता होना चाहिए हमें क्या होता है। गौरव का मतलब जो होता है वो होता है बड़ा, और लाघव का मतलब क्या होता है? छोटा। तो यहाँ पर जैसा तत्सम शब्द में है उसी तरीके से बात करेंगे तो लाघव इसका जो हो जाएगा सही हो जाएगा, ठीक है। लघुत्व का जो होता है वो क्या होता है? गुरुत्व होता है, क्योंकि लघु माने छोटा होता है, गुरु का मतलब होता है बड़ा, तो लघुत्व गुरुत्व, लघुता तो गुरुता हो जाएगा, ठीक है, लघुत्तम गुरुत्तम हो जाएगा। तो क्लियर है इसमें तो, ठीक है। ये हो जाएगा लघु जहाँ भी आएगा वहाँ पर गुरु लगाए जाओ, यहाँ पर क्या लगाए जाओ? गुरु, तो क्या हो जाएगा? गुरुत्व हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर गुरुता हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गुरुता, यहाँ पर गुरुतम हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गुरुतम। बस ये बात याद रखनी है। तो ये बातें होती हैं आपकी, ठीक है। चलिए इसके बाद में देखते हैं चौथा प्रश्न जो है वो क्या है। चौथा प्रश्न जो है वो क्या है? रोपड़, बहुत अच्छा है। रोपड़, रोपड़ का विलोम निम्न में से कौन सा है? ठीक है, कई बार तुमने देखा होगा रोपड़ खेती, ठीक है, रोपड़ मिट्टी, ठीक है, इस तरीके से। तो रोपना, दोषारोपण, उन्मूलन, मूलन, ठीक है। जब आप हिंदी को समझोगे जब जाके बातचीत समझ में आ जाएगी आराम से, समझ गए। तो रोपड़ का जो मतलब होता है वो क्या होता है? उन्मूलन होता है। क्या होता है? उन्मूलन, उत प्लस के मूलन, क्या बनेगा इसका? उत या कहीं कहीं आ जाता है उद प्लस के मूलन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? उतमूल, उन्मूलन हो जाएगा यहाँ। तो उन्मूलन का मतलब होता है आपका उत्पत्ति करना, ठीक है। रोपना किसी चीज़ को सिंचाई करना होता है, दोषारोपण गलत प्रभाव करना होता है, मूलन मतलब मूल, उत्पत्ति का जो रूप होता है उसे कहते हैं मूल को कहते हैं मूलन, ठीक है। नेक्स्ट में पांचवा क्वेश्चन जो है वो क्या है?
पांचवा क्वेश्चन है आपका, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। ये है भैया, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए, पूर्ति कीजिए। दूध का रंग होता है, काला होता है, सफ़ेद होता है, नीला होता है, भूरा होता है। यहाँ काले में नहीं होगा, नीले में नहीं होगा, बच्चे कंफ्यूज होंगे सफ़ेद और भूरे में, और यहाँ ही गलती करके आते हैं बच्चे। बच्चों ने अक्सर जो क्वेश्चन पूछा है वो बोल देते हैं कि दूध का रंग कैसा होता है, तो बोलेंगे या तो नीला होगा या आपका कैसा होगा, भूरा होगा, ठीक है। दूध का रंग, दूध का रंग कैसा होता है, काला होता है, सफ़ेद होता है, नीला होता है, भूरा होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है और ये दिख भी करता है आपको। तो हमारा क्या हो जाता है, भूरा नहीं होता, उसे कहते हैं दूध का रंग क्या होता है, सफ़ेद, ठीक है। कैसा होता है, ये होता है सफ़ेद। तो इसमें कन्फ्यूजन फंस जाते हैं, तो भूरा भी नहीं होता, ठीक है। भूरा वो चीज़ होती है सूखी होती है, सफ़ेद वो चीज़ होती है जो गीली होती है और सूखी भी होती है, तो भूरा उस चीज़ के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, आज आकाश में, आज आकाश में छाए हैं, तो यहाँ पर आना चाहिए बादल। क्या छाए हैं, बादल। और बादल को हम क्या कहते हैं, जलज, ये होता है पंकज, पंकज यानी कि कमल, ये किसका होता है, कमल का होता है, जिसके अंदर लास्ट में जय लग जाए। जलधि, ये समुद्र का होता है, क्या होता है, समुद्र का होता है, क्या होता है, समुद्र का। जलद ये होता है बार, आ, किसका, बादल का, तो ये होता है बादल का। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, नीरज, नीरज माने पंकज नीरज, ठीक है। नीर, नीर में जन्मा, ये भी किसका हो जाएगा, कमल का हो जाएगा, ठीक है। तो बादल यहाँ पर आ जाएगा और बादल का क्या आ जाएगा, जलद आ जाएगा। इस तरीके से आपको समझना है, ठीक है। जिसके अंत में जय है वो जल में जन्मा, नीर माने जल होता है, तो यहाँ भी आ जाएगा नीर मतलब जल में जन्मा हो जाएगा, ठीक है। आगे अगर हम बात करेंगे, जो आपका क्वेश्चन है, जो अपने कर्तव्य का, जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके, इस वाक्य का एक शब्द है, क्या होता है, द्वैदंतग्रस्त, इसे बोलते हैं इस तरीके से, द्वै अंकी बिंदी, द्वयग्रस्त, द्वंद्वग्रस्त इसे बोलते हैं, द्वंद्वग्रस्त, ये ऐसा लिखा जाएगा। इसे बोलते हैं भ्रमिति, इसे बोलते हैं किम कर्तव्य विमूढ़, इसे कहते हैं द्विविधा विधाग्रस्त, द्विविधाग्रस्त, ये आपका हो जाता है। इसे कहते हैं किम कर्तव्य विमूढ़, ये आपका हो गया भ्रमित, भ्रमित, और ये आपका किम कर्तव्य विमूढ़। उन्होंने कहा जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं बताइए, किम कर्तव्य विमूढ़ कहते हैं। समझ गए नहीं, जो निश्चय ना कर सके। यहाँ पर ये जरूर ध्यान रखना कि उसे कहते हैं किम कर्तव्य विमूढ़, ठीक है। जो अपने कर्तव्य का निश्चय ना कर सके कि पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है, ये पता नहीं उसको कि वो पढ़ किस चीज़ के रहा है, वो पढ़ किस चीज़ के लिए रहा है, समझ गए नहीं। तो इसलिए जो है कई बार चीज़ें बिगड़ जाती हैं, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या है, अनुचित बात के लिए, अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला, आग्रह करने वाला, अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द। दुराग्रह, अना आ, आपका या अनाग्राही, दुराग्राही या कुआग्राही। यहाँ शब्द को समझो, एक होता उचित और एक होता आपका अनुचित। तो उचित का मतलब होता है सही। देखिए उचित अगर आता, उचित आता तो ये पॉजिटिव में होता, सकारात्मक होता है। कैसा होता? सकारात्मक। एग्जाम में ज़रूरी नहीं है कि आपको आपको सारी चीज़ रटी हुई आए, सकारात्मक सारी चीज़ें रटी आई, ये नहीं ज़रूरी है। यहाँ पर आया अनु, क्या आया है? अनुचित। अनु होता है निगेटिव फॉर्म में, किसमें होता है? निगेटिव में होता है। इसे हम कह सकते हैं नकारात्मक, नकारात्मक। अब आप मुझे बताइए नकारात्मक कौन सा है? तो यहाँ पर जब दुर लग जाता है, दुर प्लस के आग्रह, दुर प्लस के आग्रह, तो क्या हो जाएगा? दुर माने होता बुरा, तो आपका क्या हो जाएगा? दुराग्रह हो जाएगा। बस ऐसे पहचानो, दुर्माने हमेशा बुरा होता है, दुर्माने जो होता है वो क्या होता है? हमेशा बुरा होता है। ठीक है भैया, हमेशा बुरा होता है। समझ गए? ये समझने वाला क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ऐसे फर्जी है। दुर्माने होता है बिल्कुल अगर, तो दुराग्रह होता है, दुराग दुराग्राही नहीं होता, दुराग्रह होता है। क्या होता है? दुराग्रह। ठीक है, नवा क्वेश्चन जो होता है वो क्या होता है? नवा क्वेश्चन होता है गूलर का फूल होना। गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? लापता होना, खूबसूरत होना, बेवकूफ़ होना, ठीक है, या कोमल होना। तो इसका मतलब होता है लापता होना। गूलर का फूल जो होता है लापता होता, दिखाई नहीं देता। क्या होता है? गूलर का फूल लापता होता, दिखाई नहीं देता। ठीक है, सुनने में तो यह आया है कि वर्ष में एक बार दिखाई देता, परंतु वो भी रात में, तो वो किसी ने देखा नहीं होता है, इसलिए कह देते हैं गूलर का फूल हो गया भाई, तू तो दिखाई नहीं देता। ठीक है, अरे बात समझ में? तो खूबसूरत होना, ठीक है, आपका बेवकूफ़ होना, कोमल होना, ये इन सब कोई मतलब ही नहीं था इसका। ठीक है, कोई भी दूर तक इसका मतलब नहीं मिल रहा था। चलो दसवां क्वेश्चन जो है वो क्या है? दसवां क्वेश्चन है सोने में सुगंध, सोने में सुगंध मुहावरा का क्या सही अर्थ है? सुंदर वस्तुओं में और गुण होना, सुगंध से युक्त आभूषण, सुंदर आभूषण होना या सुगंधित। तो सीधी सी बात है, ये आपको सिंपल मिल रहा है कि सुंदर वस्तुओं में और भी ज़्यादा गुण होना। ठीक है, मान लीजिए कोई आपको नौकर मिल जाता है और वो नौकर काम भी अच्छा करता है और साथ ही साथ वेतन भी कम लेता है, तो आप कहोगे भाई ये तो सोने में सुगंध निकली, समझ गए नहीं, एकदम बोल दोगे उसके लिए। तो गाँव कस्बे में जब जो लोग रहते हैं ना, उनको कहावतें बड़ी अच्छी याद हो जाती हैं, क्योंकि बुजुर्ग लोग जो होते हैं वो सब कहावतों से काम करते हैं, कहावतों से उनका गुजर बसर चलता है, सारी बातें जो हैं कहावतों के साथ चलती हैं। समझ गए पूरी तरीके से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट अब आपका क्या है, ग्यारहवां क्वेश्चन जो है वो क्या है?
ग्यारहवां क्वेश्चन है, होनहार बिरवान के होत चिकने पात, ठीक है, लोग तो यानी होनहार बिरवान के होत चिकने पात, यानी कि होनहार बालक सुंदर होते हैं, सुंदर बालक होनहार होते हैं, होनहार बालकों के गुण बचपन से ही दिखाई देने लगते हैं। बस ये आपका आंसर है। दोनों प्र-, दोनों अभी क्वेश्चन आए, दोनों में वो वाला विकल्प सही हुआ जिस जो सबसे बड़ा था, ठीक है। ये भी एक रूल होता है ज़्यादातर। तो ये आपका हो चुका है कि होनहार बालक के गुण जो है बचपन से ही दिखाई देने लगते हैं, ठीक है। बारहवां क्वेश्चन क्या है, ये बढ़िया क्वेश्चन है बारहवां, ठीक है। बारहवां क्वेश्चन क्या है, बारहवां क्वेश्चन, उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, ठीक है। तो पहला है सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य। तो यहाँ पर अगर वाक्य हम लिखें, अगर हम यहाँ पर वाक्य लिखें तो वाक्य दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है अर्थ, रचना के आधार पर, रचना के आधार पर, और एक होता है आपका अर्थ के आधार पर, ठीक है। रचना के आधार पर जो होते हैं वो तीन होते हैं, अर्थ के आधार पर जो होते हैं वो आठ होते हैं। रचना के आधार पर तीन जो होते हैं वो एक तो होता है सरल वाक्य, क्या होता है सरल वाक्य, दूसरा जो होता है वो होता है संयुक्त वाक्य, तीसरा जो होता है वो होता है मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य ये होता है। इसमें क्या आता है, कि आता है, जो आता है, जिसे आता है, ठीक है, या जिसको आता है। इसमें संयुक्त में अथवा आता है, इसलिए आता है, इसलिए आता है, तथापि आता है, तथा एव आता है। इसमें कुछ नहीं आता, एक उद्देश्य आता है, एक उद्देश्य आता है और एक ही एक विधि आता है, बस ये होता है। यहाँ आठ में आपका क्या आएगा, आज्ञावाचक, इच्छावाचक, प्रश्नवाचक, ठीक है, आपका निषेधवाचक, ठीक है, आपका अप, अवकाशबोधक, अवकाशबोधक, ठीक है, विस्मय आदि बोधक, ठीक है, आपका आज्ञावाचक, इच्छावाचक और प्रश्नवाचक, निषेधवाचक और आपका अवकाशबोधक और विस्मयादिबोधक और आपका परिमाण बोधक, परिमाण बोधक और निश्चय बोधक, ठीक है। तो ऐसे कुछ ये क्वेश्चन होते हैं आठ प्रकार के, ठीक है। तो इसमें से हमारा जो है वो क्या है, उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, तो आपका क्या हो जाएगा, सी विकल्प हो जाएगा, मिश्र वाक्य, ठीक है। अगर ये आता केवल कि मैं घर जाऊंगा, तो ये कौन सा होता, ये सरल होता, क्या होता, ये सरल वाक्य होता, ठीक है। अगर ऐसा होता मैं घर जाऊंगा और, और वापस आ जाऊंगा, तो यहाँ और आ गया, तो फिर कौन सा होता? संयुक्त वाक्य। प्रश्नवाचक क्या होता? क्या तुम घर जाओगे, ऐसे में क्या प्रश्न पूछ लिया है तो तब होता। तो अलग-अलग वाक्य के लिए अलग-अलग चीज़ें जो हैं आती हैं, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा माइंड करके रखो, इस चीज़ को थोड़ा सा जो है माइंड करके रखो, और ये चीज़ें याद होनी भी ज़रूरी हैं, ठीक है, तभी आप कुछ कर पाओगे, वरना तो नहीं कर पाओगे बिल्कुल भी। चलिए इससे आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तेरहवा क्वेश्चन है, वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया। यह एक संयुक्त, यह एक संयुक्त वाक्य है, इसका सरल रूप बताओ। यानी कि वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया, तो हाँ संयुक्त वाक्य इसलिए आया है। तो इसका सरल वाक्य है, क्योंकि वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया, तो ये तो नहीं होगा। दंड से बचने के लिए वह भाग गया, ठीक है, वह भाग गया क्योंकि, क्योंकि भी आ गया यहाँ पर, यहाँ भी क्योंकि आ गया, तो कौन सा वाला हो जाएगा आपका? हो जाएगा बी। इस तरीके से आपका कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा आराम से, क्योंकि यहाँ पर देखो क्योंकि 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 सब में आया है, इसमें नहीं आया तो ये आपका हो गया सरल वाक्य। और हमने यही बात जो है आपसे बताई थी कि आपको ये नहीं देखना है कि क्वेश्चन कितना बड़ा है, थ्योरी कितनी बड़ी है, उससे कोई मतलब नहीं है। मैटर करता है आपको रूल कितने तैयार हैं, समझ गए नहीं? आपको मैटर करता है कि रूल कितने तैयार हैं आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह बढ़िया क्वेश्चन है। देखो, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से वापस लौटे। फिर दूसरा है श्री राम चौदह वर्ष के बाद वनवास से लौटे। फिर है श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से वापस लौटे। श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से लौटे, ठीक है। तो चौदह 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 सब जगह चौदह है लिखा हुआ। तो देखो ऐसे में क्या करना होता है, श्री राम चौदह वर्ष यहाँ तक कैंसिल, चौदह वर्ष के चौदह वर्ष यहाँ हो गया, चौदह वर्ष यहाँ हो गया, ठीक है, और चौदह वर्ष यहाँ हो गया, और चौदह वर्ष यहाँ हो गया। अब ये ऐसे जो है ना हमें पता चलता है चौदह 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 और चौदह, बिल्कुल हमें बिल्कुल पता चल गया। अब बात आती है के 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 के, अब यहाँ कौन सा सही बनेगा, समझ गए नहीं? तो यहाँ पर कौन सा सही बनेगा, तो सिंपल बात यह है कि यहाँ पर देखो क्या है, श्री राम चौदह वर्ष के बाद, तो क्या आ जाएगा के बाद, तो यहाँ पर के बाद ही है वन से लौटे, ना कि वनवास से लौटे। वनवास तो कोई जगह नहीं थी। चौदह वर्ष के बाद वन से वापस नहीं आएगा। यहाँ पर यहाँ पर क्या गलत है? वापस लौटना और वापस एक ही बात होती है। तो यहाँ भी लौटना और वापस क्या होती है? एक ही बात होती है। मगर ये कहाँ पर क्या है? के बाद वन से लौटे, लौटे या वापस होना एक ही बात होती है। तो इसलिए हमारा जो पार्ट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? बाप का आंसर हो जाएगा भैया डी विकल्प। क्योंकि लौटने का मतलब ही वापस, अगर वापस दे रखा है, अगर वापस दे रखा है तो और लौटने भी दे रखा है, तो इनमें से लौटे का मतलब और वापस वापस का मतलब एक ही होता है। इन्हें वापस जो है यहाँ पर अनुचित है, ठीक है, उचित नहीं है, समझ गए? यहाँ पर उचित नहीं है, अनुचित है। पंद्रहवा क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवा क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में भाववाच्य का प्रयोग हुआ है? ठीक है, भाववाच्य का प्रयोग हुआ है। तो वाच्य जो होते हैं वो वाच्य जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होते हैं कृतवाच्य, एक होते हैं कर्मवाच्य और एक होते हैं भाववाच्य। भाववाच्य ये होते हैं। कृतवाच्य में जो है क्रिया, क्रिया कर्ता के अनुसार आती है, कर्ता के अनुसार आती है। कर्मवाच्य में क्रिया कर्म के अनुसार आती है, अनुसार आती है। भाववाच्य में क्रिया भाव के अनुसार आती है यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो होता है सदैव, ये जो होता है सदैव, इसमें जो क्रिया होती है वो कैसी होती है? सदैव जो होती है क्रिया वो आपकी अकर्मक होती है, अकर्मक होती है। यहाँ पर कौन सी होती है? अकर्मक होती है और एक वचन होती है, एक वचन होती है, क्योंकि उससे चला नहीं जाता, उससे खाया नहीं जाता, उससे पिया नहीं जाता। तो यहाँ पर अकर्मक इतनी होती है क्योंकि यहाँ पर कर्म तो पूरा होता ही नहीं है। अब बात करें कर्मवाच्य में, सदैव, सदैव सकर्मक होती है, सकर्मक होती है। क्या होती है? सकर्मक। यहाँ पर जो होती है वो क्या होती है? अकर्मक व सकर्मक, सकर्मक दोनों होती हैं इसमें कर्तवाच्य में। तो यहाँ पर है दादी से चला नहीं जाता, यहाँ पर दादी से चला नहीं जाता, मोहन से खाना नहीं खाया या मोहन ने खाना नहीं खाया, कुलियों ने सामान नहीं उठाया, मैंने दरवाज़ा नहीं खोला, तो यहाँ कर्म जो है नहीं हो रहा है, जबकि चलना जो है एक भाव है। चलना जो है वो क्या है, एक भाव है। इस वजह से यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। कुछ टीचर जो बताए थे ना वो बताते हैं कि जब नहीं आएगा तो वही आंसर होगा, मगर गलत है। जहाँ भाव की बात करेंगे, ठीक है, चलना जो है एक भाव है, एक फील है, इस वजह से चलना जो है वो क्या है, एक भाव है, फील है, इस वजह से, समझ गए। इसलिए जो है यहाँ पर हमारा जो है सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह रिपीट हुआ है, रिपीट हुआ है, राजा सेवक को कंबल देता है। अब एक और बताइए, राजा सेवक को, राजा है वो तो, राजा सेवक को कंबल देता है, कंबल देता है, ठीक है। अगर यहाँ पे लिखा है मोहन, मोहन रमेश को पुस्तक देता है, पुस्तक देता है। अमित किसान को, किसान को पैसा देता है, पैसा देता है। राजा भिखारी को पैसा देता है। ये चार आ गए। अब अब आप बताइए क्या है, बाद में करेंगे जो भी इंक्लूड करना है हमें, बाद में करेंगे। देखिए राजा जो है वो भिखारी को क्या दे रहा है, पैसे, तो राजा इस भिखारी से पैसा वापस नहीं लेगा, जब भीख दे दी तो वापस नहीं लेगा, हितपूर्ति कर दी उसकी, उसे उस चीज़ की नीड थी, उसे ज़रूरत थी। तो यहाँ पर जहाँ हितपूर्ति होती है वहाँ पर क्या होता है, संप्रदान, ठीक है। राजा सेवक को कंबल देता है तो कंबल को वापस थोड़ा ही ले लेगा उससे, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, संप्रदान। जब भी हितपूर्ति के लिए काम किया जाता है वहाँ संप्रदान। मोहन रमेश को पुस्तक देता है, मोहन कभी भी वो पुस्तक वापस ले सकता है, तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, कर्म। क्या हो जाएगा, कर्म। अमित किसान को पैसा देता है तो अमित किसान से कभी पैसे वापस ले सकता है, तो यहाँ कौन सा हो जाएगा, कर्म कारक हो जाएगा। तो बस ये अंतर रखना होता है इसमें, ये पहचानना होता है। तो अब आपको पता चल गया होगा संप्रदान कारक है यहाँ। यहाँ पर के लिए भी आती है विभक्ति, के लिए विभक्ति आती है, को भी विभक्ति आती है, ठीक है। कर्म में तो को विभक्ति होती ही है, ठीक है। संबंध में जो विभक्ति होती है वो का, की, के, रा, री, रे, ना, नी, ने। अब कर्ता में जो होती है वो क्या होती है, ने भी होती है, समझ गए। ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर सही है।
ठीक है, अब ये भी अच्छा है, तोता डाल पर बैठा है, जब जब क्रिया का या क्रिया किसी आधार पर की गई या क्रिया का आधार, क्रिया का आधार दिया हो, ठीक है, तो हम बैठने का, बैठने का आधार क्या है? डाल। बैठने का आधार क्या है? डाल। तो बैठने का क्रिया का आधार क्या है? क्रिया का आधार जो है वो क्या है? डाल है। तो इसका मतलब पर बैठी है, तो कौन सा हो जाएगा? अधिकरण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अधिकरण। तो यहाँ पर में विभक्ति होती है, कौन सी विभक्ति होती है? में, में विभक्ति होती है, पे विभक्ति होती है भोजपुरी भाषा में, पर होती है। तो ये तीन विभक्ति इसमें होती हैं। अपादान में से विभक्ति होती है, अलग होने की बात करती है, अलग होने का भाव यानी कि अलगाव पैदा होता है, अलगाव पैदा होता है, ठीक है, अलगाव पैदा होता है। जैसे किसान, किसान, किसान ऋण से, किसान ऋण से मुक्त हो गया, मुक्त हो गया, ये तो यहाँ क्या हो गया? अलग हो गया। करण कारक में क्या है? बच्चा, बच्चा गिलास से, गिलास से पानी पीता है, पानी पीता है, ठीक है, पीता है, क्या है? पानी पीता है, ठीक है। तो यहाँ साधन के रूप में क्या आ गया? गिलास। संबंध में यह मेरी पुस्तक है, यह मेरी पुस्तक है, री आ गया, पुस्तक से मेरा संबंध है, समझ गए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी क्लियर हो चुकी हैं, ठीक है भाई। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द वाक्य में प्रयोग करे करो। क्षमा, मैं, मैं आपसे क्षमा, क्षमा लेता हूँ, लेता हूँ, तो यहाँ हूँ आया किसके लिए? मैं के लिए, ठीक है। अगर लेती हूँ होता तो भी किसके लिए आता? मैं के लिए। मैं क्षमा प्रार्थी, तो क्षमा प्रार्थी, तो क्षमा क्या हो गया? स्त्रीलिंग। घटना घटी, घटना घटी होती है, घटी होती है तो क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग। क्षेत्र बड़ा है तो आपका क्या हो जाएगा? क्षेत्र। रीति अच्छी नहीं है तो यहाँ पर भी ये क्या हो जाएगा? स्त्रीवाचक। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा क्षेत्र। तो ये था अठारहवां क्वेश्चन। सारी चीज़ें जो है अच्छे से हम कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दिए गए पर्यायों में पर्यायों में से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? प्रकृति, दुपट्टा, दुष्पल, हीरा। तो प्रकृति होती है, कहते नहीं है ये प्रकृति की माया है, ठीक है, प्रकृति जैसा चाहती है, कहते नहीं है प्रकृति जैसा जैसा चाहती है, चाहती है, तो क्रिया स्त्रीलिंग हो गई प्रकृति से, तो ये आपका हो गया। तुम्हारा दुपट्टा अच्छा है, दो प ट दुपट्टा अच्छा है, क्या है? अच्छा है। अगर ऐसा होता ना दुपट्टी अच्छा है तो अब होता है ऐसा, तो दुपट्टी, तो ये दुपट्टा क्या हो गया? पुल्लिंग हो गया आपका, हो गया पुष्टल्ला, पुष्टल्ला, हीरा, सब ये जो होते हैं क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। जबकि प्रकृति जो होता है वो क्या होता है? स्त्रीलिंग होता है। बीसवां क्वेश्चन क्या है? बढ़िया क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आने चाहिए, ठीक है। यह लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, क्या है? पढ़ी है। सामान्य वर्तमान काल, इसमें ता है, ते है, ते है, तो है, ये आता है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। पूर्ण वर्तमान जब क्रिया पूरी हो जाए, यानी कि क्रिया पूरी हो जाए, तो हमारा कौन सा हो जाएगा? यही हो जाएगा। पढ़ी है ना, पुस्तक तो पढ़ ली है। संदिग्ध में क्या होता है? हो लगा हुआ आ जाता है, संभाव्य में शायद लगा हुआ आ जाता है। तो ये अब वर्तमान के जो होते हैं वो कितने होते हैं काल? वर्तमान के होते हैं पाँच और भूतकाल के होते हैं छः। भूतकाल के होते हैं छः, भविष्य के होते हैं तीन। भविष्य के कितने होते हैं? तीन होते हैं, ठीक है। तो ये आपका होता है, ठीक है। आगे है आपका सब कुछ समाप्त हो गया में विशेषण किस प्रकार का? संख्यावाचक, परिमाणवाचक, गुणवाचक, सर्वनामवाचक। तो क्या है? सब कुछ, सब कुछ समाप्त हो गया। और एक आपका हो जाता, कई बार बच्चे यहाँ गलती कर देते हैं सर्वनामिक में, तो सबका कोई सर्वनाम होता ही नहीं है, सबका तो कोई सर्वनाम यहाँ होता ही नहीं है, समझ गए नहीं? क्योंकि सबका सर्वनाम होगा तो गलत हो जाएगा यहाँ पर, समझ गए नहीं? सबका सर्वनाम तो होता ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर बोला सब कुछ समाप्त हो गया, तो सब कुछ में मतलब संख्या क्वांटिटी की बात करेंगे यहाँ, ठीक है। तो क्या करेंगे? क्वांटिटी यानी मात्रा की। अब सब कुछ तो संख्यावाचक तो एक तो निश्चयवाचक, निश्चयवाचक होती है, एक तो होती है निश्चयवाचक और एक होती है आपकी अनिश्चयवाचक। ये दो ही तो पढ़े होते हैं ज़्यादातर, निश्चयवाचक और अनिश्चयवाचक। तो यहाँ पर आया है कुछ, समझ गए नहीं? तो आप आया है कुछ, और कुछ जो होता है कोई कुछ, तो कुछ क्या होता है? तो ये तीन होते हैं संख्यावाचक में। परिमाण बोधक भी जो होता है वो इसी का होता है, मगर जब यहाँ पर कुछ आ गया तो हमारा कौन सा आ जाएगा? संख्यावाचक। तो इसका आंसर जो आ गया वो किस क्या आ गया? ए।
यानी कितना आ गया इसका, वो आ गया ए। ठीक है, सब कुछ समाप्त होने का कुछ से क्या पता चल गया, संख्यावाचक है, तो ये आपका आ गया ए। संख्यावाचक जो होते हैं वो तीन होते हैं, एक होता है निश्चयवाचक, एक होता है अनिश्चयवाचक और एक होता है परिमाणवाचक, ये। ठीक है, बाईसवां क्वेश्चन क्या है? बाईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित निम्नलिखित की सही वर्तनी होगी, अनुसांगी, अनुसांगिक और अनुसांगिक या अनुसांगिक, ये बताइए अच्छा कौन सा है? अनुसांगिक, अनुसंगिक, ठीक है, एक तो होता है आनुसांगिक और एक होता है अनु, तो अनु होता है या अनु होता है, ये पता होना चाहिए, अनु होता है या अनु होता है, तो अनु होता है, क्या होता है? अनु, तो आपका हो जाएगा ए बी विकल्प, बी अनु, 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 अनि, तो अनु या अनु, अनु प्लस के संगिक, अनु प्लस के अंगिक, तो अनु, अनु, ठीक है, आनुसांगिक। ऐसा है, इसमें इन दोनों पे विचार करेंगे क्योंकि ये जो होते हैं बर्तनी के हिसाब से तो ये सही हो रहा है, बर्तनी के हिसाब से तो ये सही हो रहा है, जबकि संधि के हिसाब से जो है, संधि के हिसाब से जो है आपका ये सही है। ठीक है, संधि के हिसाब से ये ठीक है, बर्तनी के हिसाब से ये ठीक है। तो ए अभी बर्तनी के हिसाब से पूछा है तो हमें क्या लगाना है, ए लगाना है, जबकि संधि के हिसाब से बी सही है, तो हम बर्तनी के हिसाब से क्या लगाएंगे, ए लगाएंगे, जबकि संधि के हिसाब से कौन सा लगाना है, वी, क्योंकि अनु प्लस के संगी होता है, तो क्या हो जाएगा अनुसंगिक, क्योंकि आ शुरू में नहीं बनता है। ठीक है, अब आगा तेईसवां क्वेश्चन क्या है, तेईसवां क्वेश्चन है आपका, भारतीय संघ की राजकीय भाषा है, देवनागरी लिपि में हिंदी, हिंदी और अंग्रेजी, अंग्रेजी, हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू। यहाँ पर बोला है भारतीय संघ की राजभाषा, यानी कि किसकी, संघ की, समझ गए नहीं। तो संघ माने क्या होता है, संघ माने क्या होता है, समूह। तो यहाँ पर क्या है, देवनागरी तो लिपि में, और जो जी लिखी जाएगी वो क्या होगी, हिंदी। बस। चौबीसवां क्वेश्चन क्या है, चौबीसवां क्वेश्चन है, किस तिथि को भारत के संविधान में हिंदी को भारत की राजभाषा की मान्यता प्रदान की गई थी? तो चौदह सितंबर तो आपको सबको पता है, चौदह सितंबर। अब आता है ऑप्शन उनचास, इक्यावन, अड़तालीस, पचास, ये बहुत गड़बड़ है। तो कुछ बच्चे लगाते हैं इसको उनचास, कुछ बच्चे लगाते हैं अड़तालीस और कुछ बच्चे लगाते हैं इसको इक्यावन। तो ये हुआ होता है हमारा उनचास में। क्या लगा हुआ होता है, ये होता है उनचास में, क्योंकि संविधान लागू जो हो गया था वो हो गया था छब्बीस जनवरी और 1950 को पूर्ण रूप से लागू हो गया था। तो उससे पहले पहले पुष्टि करनी थी कि हमारी की राजकाज की भाषा कौन सी होगी। अब ये कभी नहीं भूलोगे आप, समझे।
पच्चीसवां क्वेश्चन है ऑर्डर। ऑर्डर के लिए सटीक शब्द क्या है? निर्देश, निदेश, आदेश। तो क्या होता है, आप मुझे ऑर्डर मत दो, आप मुझे ऑर्डर मत दो, ये आ जाएगा। मगर यहाँ पर बोला है ऑर्डर, ठीक है, तो ऑर्डर में आपका एक आदेश भी दिया है, एक अनुदेश भी दिया है। तो देखिए दो सेंस होते हैं। आदेश का मतलब होता है आपका, आ, आदेश का मतलब होता है एक तरीके का नकारात्मक। क्या होता है? नकारात्मक, ठीक है। और ये होता है हाँ अनु सकारात्मक। तो यहाँ पर अनु लगा हुआ है तो अनु तो खुद निषेध कर देगा, तो यह है ऑर्डर, और हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से आदेश हो जाएगा। समझ गए नहीं? तो ये हो जाएगा यहाँ गलत, क्योंकि ये नकारात्मक ऑर्डर होता है और ऑर्डर नकारात्मक ही दिया जाता है, ऑर्डर सकारात्मक दिया नहीं जाता। समझ गए नहीं? प्रेरणा दी जाती है सकारात्मक, तो इसलिए क्या आपका हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। आगे है छब्बीसवां। छब्बीसवां है प्रकृति का सुकुमार किसे कहा जाता है? प्रकृति का सुकुमार किसे कहा जाता है? ये आता है सही, ठीक है, ये होता सही। प्रसाद, पंत, निराला, बच्चन किसे कहा जाता है? समझ गए नहीं? तो आपका किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है पंत को। किसे कहा जाता है? पंत को। प्रकृति का सुकुमार किसे कहा जाता है? पंत साहब को जो है प्रकृति का सुकुमार कहा जाता है, ठीक है। ये आपका सुमित्रा नंदन पंत, इनका पूरा नाम है। आगे है आपकी निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? रामचरितमानस है, गीतावली भी है, रामकृष्ण गीतावली भी है, तो ये भक्तमाल जो है ये नहीं है, ठीक है। तो भक्तमाल किसकी है? भक्तमाल किसकी है? तो भक्तमाल है नाभादास की। किसकी है? नाभादास, ठीक है। नाभादास के गुरु कौन थे? अग्रदास। कौन थे? अग्रदास गुरु। नाभादास का बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम क्या था? तो इनका नाम था नारायण दास। क्या था? नारायण दास। इनका बचपन का नाम था नारायण दास। समझ गए नहीं? तो ये थे इनके नारायण, इनके नाभादास के गुरु, ठीक है। तुलसीदास की मृत्यु के बाद जो है बहुत लंबे समय तक जो है नाभादास ने जो है कृतियाँ लिखी थी। समझ गए? ये था ये क्वेश्चन। अट्ठाईसवां क्वेश्चन अच्छा है, बढ़िया क्वेश्चन है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य के इतिहास के किस काल को वीर गाथा काल कहा जाता है? तो वीर गाथा काल कहा जाता है आदिकाल को। तो सबसे पहले हम आधुनिक भारतीय आर्य भाषा, आधुनिक आधुनिक भारतीय आर्य भाषा, आर्य भाषा पढ़ते हैं। इसे हमें बांटा जाता है। पहले किसे कहा जाता है? आदिकाल, आदिकाल। आदिकाल के बाद में कौन सा होता है? भक्ति काल। और भक्ति काल के बाद में क्या होता है? रीति काल। फिर आपका होता है आधुनिक काल, आधुनिक काल, ठीक है। आधुनिक काल को बांटा जाता है भारत तेंदु युग, भारत तेंदु युग, ठीक है। फिर आपका द्विवेदी युग, द्विवेदी युग, और द्विवेदी युग के बाद में छायावादी रूप, छायावादी, फिर छायोत्तर, छायोत्तर, फिर नई कविता युग, नई कविता युग। इस तरीके से जो कन्वर्ट है। और अब जो है वो योयो युग, रैप युग, रैंप युग, वो अब ये है। तो हमारा जो है वीर गाथा, जहाँ पर वीरों की गाथा सुनाई जाती थी उसे हम क्या कहते थे? आदिकाल, ठीक है। वीरों की गाथा सुनाई जाती है, जहाँ भक्ति में समय बिताया जाता था, राम भक्ति क्या है, राम भक्ति और कृष्ण भक्ति, तो वहाँ पर जो है ये, जहाँ पर साहित्यिक इतिहासकारों ने दरबारी कवि बनकर भूमिका निभाई, उसे हम क्या कहते हैं? रीति। रीति कहते हैं दरबार में रहने की रीति हो गई थी फिर, तो उसे कहते हैं रीतिकाल। आधुनिकरण होने का मतलब है आधुनिक काल, यहाँ से कंडीशन, ठीक है, पूरी तरीके से। आगे देखते हैं आगे क्या है हमारा। उनतीसवां क्वेश्चन क्या है? उनतीसवां क्वेश्चन आपका है ये, महत्वपूर्ण कृति कृसायन, ठीक है, उत्तर प्रदेश की किस बोली में लिखी हुई है? खड़ी बोली उत्तर प्रदेश बोली जाती है, अवधी बोली तो अवधी में लिखी जाती है। किसमें? अवधीवादी। अवधी कहाँ बोली जाती है? लखनऊ, लखनऊ, सीतापुर, सीतापुर, ठीक है, खीरी, ठीक है, ऐसी जगह जो है वो बोली जाती है कौन सी? अवधी। ब्रज जो बोली जाती है मथुरा, मथुरा, वृंदावन, ठीक है, बग, बघेली जो बोली जाती है कहाँ बोली जाती है? पूर्वी में, पूर्वी यूपी, ठीक है। खड़ी बोली पश्चिमी यूपी, पश्चिमी यूपी, यानी कि जैसे कि मेरठ, सहारनपुर, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर इत्यादि यहाँ पर बोली जाती है। तीसरा क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन क्या है? हिंदी में मुक्त छंद के प्रवर्तक किसे कहा जाता है? अज्ञेय नहीं है, निरा, निराला को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? निराला। सूर्यकांत, सूर्यकांत त्रिपाठी, त्रिपाठी निराला को क्या कहा जाता है? निराला को, ठीक है, इन्हीं कहा जाता है मुक्तक छंद। मुक्तक छंद को क्या होता है? मुक्तक छंद, तीन प्रकार के छंद होते हैं। छंद जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। एक होता है वर्णिक छंद, वर्णिक, एक होता है मात्रिक छंद, मात्रिक छंद, एक होता है मुक्तक छंद, मुक्तक छंद। जहाँ पर वर्णों पर, वर्णों से, वर्णों से क्या होता है, वर्णों से सौंदर्य या ऐसा मान चलिए, अब छंद का मतलब होता है आपका खुशामद करना। क्या करना? खुशामद करना। वर्णों के माध्यम से क्या हो? खुशामद हो, खुशामद हो, ठीक है, उसे कहते हैं खुशामद करना, ठीक है, आह्वान करना। क्या करना? आह्वान करना। तो जहाँ वर्णों के माध्यम से आह्वान हो, जहाँ मात्राओं के माध्यम से, मात्राओं से, मात्राओं से आह्वान हो, सौंदर्य जो होता ना, अलंकार होता, ठीक है। मुक्तक छंद जहाँ वर्णों व मात्राओं से किसी पे पाबंदी न लगी हो, तो उसे कहते हैं मुक्तक छंद, ठीक है। इसलिए कहते हैं यहाँ पर किसी पे भी कोई पाबंदी नहीं होती। तो ये था हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर छब्बीस, ठीक है। और इसी प्रकार की प्रैक्टिस के लिए जो है बिल्कुल प्रतिदिन जो है आपको दोपहर दो बजे जो है ये प्रैक्टिस सेट आपको आता है। इसके साथ जो है जुड़ जाया करें, और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन ऑन कर देंगे, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे। तो मिलते हैं अपने नए प्रैक्टिस सेट पर, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।